सरहत पार कर पाकिस्तान से भारत आई सीमा हैदर दिन रात सुर्खियों में बनी हुई सीमा और सचिन मीडा की इस लब स्टोरी पर भारत पाकिस्तान दोनों देशों में बहस चल रही है पाकिस्तान से आने वाली सीमा हैदर ने पती बदल दिया नाम, देश, धर्म और खानपान भी बदल दिया। पाकिस्तान से आई सीमा के बदलते रूप लगातार देखने को मिल रहे हैं। पिछले कई दिनों से मीडिया में खुल कर अपनी प्रेम कहानी बताने वाली सीमा और सचिन अचानक अपने घर से गायब हो गए हैं। जी हाँ, ग्रेटर नोटा के रभूपुरा गाओं में जिस घर में सीमा और सचिन दे रहे थे, अब वो वहाँ पर नहीं हैं। न्यूज 18 की टीम जब उनसे बात करने उनके घर गई तब वो दोनों अपने घर पर नहीं मिलें। घर के बाहर खड़े लोग अलग अलग कहानिया बता रहे हैं। कोई कहता है वो घर पर हैं। तो कोई कहता है अब वो बिना पैसे यानि फ्री में बात नहीं करेंगे। फिर हमारी बात खुद को सचिन का चाचा बताने वाले इस शक्त से होती हैं। लेकिन इनके जवाब भी गोल बोल नजर आते हैं। हमार साथ सचिन के चाचा है और हम उनसे जानने चाहेंगे कि इस खटना के बारे में क्या कहेंगे। आपके घर में पाकिस्तान से लड़की आती है जिनके साथ वो चार बच्चे अपने साथ ला रही है। और सचिन उसे एकसेप्ट करके अपनी वाईब बना के घर पर रह रहा है। आप इस पर क्या क्या रहे है। यह देखो सचिन खुद तो बताओ जवस्ते तो किसी ने की नहीं थी हैं पाकिसान चल गए वो खोड़ाई हैं यह बताइए जब पाकिस्तान में वो चार बच्चे उसके भूकिया मंदे से पती जब उसका पती कहा गया था उस टेम हैं आप पतनी बापस हैं जब पाकिस्तान में खुद भूकमरी पर रही हैं उस दिम बच्चे को उसने ने देखा था कि में बच्चे क्या कर रहे हैं क्या ने कर रहे हैं आप लोग संतुष्ट हैं कि वहां से लड़के और जो पब्लिक में बातें चल रहीं हैं कि वो घुस पैटी ह हैं या ISI की एजेंट हैं जासूस हैं उसमें इसमें जाच चल लएगी हैं अगर ISI की जाच होती है तो कि हमारी हम कह देखा आ अमने पूरा थे से ने हैं इस फी इस पासरा राजी नहीं है वो गए नेपाल इलेगली वहाँ से नेपाल से उनको बॉडर क्रोस करा कि लाए हैं, आप ने एक बार भी उस पर आपत्तीने जनाई की आप तुम अचानक से क्यों बॉडर क्रोस करके लोगा पूरा परिवार भी संकट में आ सकता है आपके सचिन तो है ही उनके माता पीता जो आप लोग हैं जितने भी नाते रिस्तेदार हैं सब के सबाल उठेगा आप लोग तेया रहें जाच चल लेगे इस बात की हम मोदी सर्गा से दरकाश करेंगे अपनी जास बरकरार रखें और जासूस तो यह नहीं इतने पता चार बच्चे लेके साथ आए कोई ऐसे नहीं आए ती चार बच्चे आज के समय में जासूस और जो क्रिमिनल्स हैं उनक अगर गल्च लेकरेंगे तो भी यहां से बाहर नहीं जाएंगी ठीक है ना यह मैं चाहता हूं कि आपके यह जो आपके भतीजे लगेंगे उनसे एक मिनट आप बात करवा दीजिए उनसे वो क्यों ने बात कर रहे हैं उनको भावी कैसी लगें वो एक मिनट बात तो करी सक करने में हम तो बस यह पूछ रहे हैं कि आपको अपनी भावी कैसे लगी वहां से आई हैं सचिन मीडा के घर के बाहर पाकिस्तानी बहू से मिलने वालों का मजमा लगा हुआ है लोग दूर-दूर से सीमा हैदर से मिलने आ रहे हैं कुछ राजस्थान से आई हुए लोग है हैं जो सचिन और सीमा को आशिर्वात देने आये हुए हैं इनका कहना कि हमारे देश की बहू है हम उससे मिलने आए हैं अगर 4 दिन लगेगा 5 दिन लगेगा तो हम आके उनसे मिल के ही जाएंगे आपने ये मान लिया कि ये आपकी बहु है हमारी बहु है लड़का ये बहु है आपको कोई security का दिकत नहीं लग रहा है आपको एकदम confirm है कि ये लोग safe है जो media में चल रहा है public बहुत से देश के लोग है जो अभी भी भरोसा नहीं कर पा रहे हैं कि ये लोग सही है सीमा को जा फवकाई करती तो घर-मकान को बेच के आईए और वो अलग route फ़े आईए ये ये आपको किसने दिखाए आपको कैसे पता चला है कि आपने मालिया टीवी पे तो ये भी कहा जा रहा है कि वो जासूस है नहीं जासूस नहीं हमारी आत्मानी आपने ये मान लिया कि वो घर ब कि बगल में गावों में ऐसी घटना घट रही है जाना पाकिस्तान से एक महिला आती है तो और आपको अपने को बताती है कि वो पगजी खेल के प्यार महबत में आ गई यहां से आपको कोई डर ने लग रहा ऐसा कोई बड़ी सेक्योटी इसू ने लग रहे हैं धेखो डर का तो फ्यूब है जब तक हमारी जाच एंजेंशिया के लियर नहीं कर देती है सिवाई किसी कौकी गढ़ वर नहीं है वो सभी है तो डर तो उस दिन नेकलेगा जिस दिन जाच एंजेंशिया अपना चाचा का घर है उनसे हमने जब बात की तो उनके जवाब हर बा अलगाया। उन्की बातों से लग रहा था, मानो और सीमा और सचिन यहीं हैं लेकिन वो बताना नहीं चाह रहे है। घर के बार चर्चा कि सीमा और सचिन और उसके परिवार वाले कई दिनों से लगातार मीडिया से घिरे होने की वज़ा से परिचान हो। भीक से आराम नहीं कर पा रहे हैं, इस वज़ा से सीमा की तबीयत बिगर गई मैं बहुता रहा हूं जाओ क्रिश्ना श्पीटल में जाओ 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 यहीं पहें से गाम है और आप लोग इतने देड़ से टाल भाई साब मैं आपके चक्कर ने चार आएंगे ना हो सका किसी के जो हमने हिदाएद दी हुई है कोई पिश्टरी लेका आगए हो वाली को चुछी बूरी हो बैरहाल पूरे देगे सचिन सीमा के घर के बाहर रहने के बाद हम हम वहां से निकलने लगते हैं हमें निकलता देख सचिन के चाचा हमारे पास आते हैं और कहते हैं आपको वकील साहब से मिलवाता हूँ इसके बाद मोटरसाइकल से एक वकील साहब आते हैं हम वकील साहब के पीछे चलने लगते हैं वकील साहब को उचने पर कहते हैं हाँ वो दोनों यही हैं मुझे दो मिनट दीजिए मिलवा दूगा वकील साहब उठते हैं और हमें उस घर की तरफ ले जाने लगते हैं जहां वो पहले गए थे उस घर में अंदर एक कमरे में खुशते ही हमें सचिन और सीमा लोगों के साथ बैठे हुए दिखाई देते हैं वकील साहब कहते हैं सीमा ये कुछ मीडिया वाले तुमसे दो मिनट बात करेंगे आ जाओ सीमा सचिन के साथ बाहर आती हम सीमा से उनका हालचाल पूछते हैं वो कहती है ठीक हूं गही है तब ही उस घर में मौझूद लोग हमारा विरोज शुरू कर देते हैं और घर से बाहर जाने को कहते हैं जबकि सीमा को हमसे बात करने में कोई आपक्ती नहीं थी उस घर के लोग हमें बाहर जाने को कहते हैं हम उनसे सीमा और सजिल से बात करने की दर्खवास करते हैं लेकिन वो हमारी बात सुनने को राजी नहीं थे। मानो हमारे घर के अंदर सीमा के सामने पहुँच जाने से उन्हें जटका लगा। वो वकील से कहते हैं कि मीडिया को दुबारा घर के अंदर लेकर ना आए। इस तरह से वो हमें इंटर्व्यू लेने से मना करते हैं और आखिरकार हम भी उनकी बात और उनकी लिज़ता का पूरा संबान करते हुए घर के बाहर आ जाते हैं। भी वकील साथ हमसे तरह तरह की बाते करते हैं। वहांसे जाते वक्त जिस घर में सचिन वीना और सीमा हैतवर हमें मिले थे। उस घर को लेकर और उस घर के लोगों को लेकर हमारे मन में कई सवाल взять। सबसे बड़ा सवाल मन में यही था कि कल तक पूरी मीडिया के सामने अपनी प्रेम कहानी सुनाने वाजे सीमा एदर ने अब खुद को पडोसी के घर में क्यूं कैद कर लिया है